जय हिंद दोस्तों, फाइनली आज आप देख रहे हैं 2022 की न्यू मॉडल होंडा की Unicorn 160 BS6 total तीन कलर ब्लैक, रेड और ग्रे कलर के साथ ये बाइक आती है। इस बाइक में आपको क्या क्या फीचर्स देखने को मिलते हैं, माइलेज क्या है, Top speed क्या है और इस बाइक की डिटेल ऑन रोड कीमत क्या है, क्या ये बाइक 2022 में वैल्यू फॉर मनी है, जानते हैं आज की इस वीडियो में। दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहना। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं इस बाइक के फ्रंट प्रोफाइल से। तो यहाँ से आप इस बाइक का फ्रंट प्रोफाइल देख सकते हो, कुछ इस तरह का आपको इसका फ्रंट प्रोफाइल देखने को मिल जाता है। ग्लॉसी ब्लैक कलर का यहाँ पे आपको फ्रंट वाला वाइजर देखने को मिल जाता है जो कि टू पीस में डिवाइडेड है। और फ्रंट में यहाँ पे आपको सामने से होंडा की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। और यहाँ पे आप देख सकते हो क्रोम के ट्रीटमेंट यूज किए गए हैं जो कि इस बाइक को काफ़ी अच्छा लुक दे रही है और काफ़ी प्रीमियम बना रही है। और यहाँ अगर इसकी हेडलैम्प सेटअप की बात करें तो यहाँ पे आपको multi reflector halogen headlamp setup देखने को मिल जाता है लो बीम और हाई बीम के साथ। और अगर इसके साइड में चले तो यहाँ पे आप देख सकते हो कोई भी आपको ग्राफिक का वर्क देखने को नहीं मिलता है। और यहाँ पे आपको हेलोजन के टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं जो कि थोड़े से फ्लेक्सिबल कंपनी ने प्रोवाइड किया है। यहाँ पे आपको नीचे में रजिस्ट्रेशन प्लेट लगाने की जगह मिल जाती है। फ्रंट वाले अगर मडगार्ड की बात करें तो आपको ग्लॉसी ब्लैक कलर का मिल जाता है फाइबर बॉडी के साथ। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक टाइप के सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं जिसके दोनों ओर कंपनी ने रिफ्लेक्टर प्रोवाइड कराया। दोस्तों अगर बात करें इस बाइक के सेफ्टी की तो इस बाइक में आपको 240 mm का disc ब्रेक देखने को मिल जाता है और फ्रंट में आपको एबीएस देखने को मिल जाता है। इसकी अगर टायर साइज की बात करें तो 80 बटा सौ का यहाँ पे टायर साइज देखने को मिल जाता है, 18 इंचेस के ब्लैक कलर के एलॉय के साथ। इस बाइक में आपको ट्यूबलेस टायर का ऑप्शन देखने को मिलता है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट चलते हैं इसके राइट साइड की ओर। तो यहाँ से आप इस बाइक का पूरा राइट साइड का प्रोफाइल देख सकते हो, कुछ इस तरह का आपको इसका राइट साइड का प्रोफाइल देखने को मिल जाता है। इसकी अगर फ्यूल टैंक की ओर चलें तो यहाँ पे आप देख सकते हो थ्री डी में आपको क्रोम के फिनिश के साथ होंडा के ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है जो कि इसके लुक को काफ़ी प्रीमियम बना रही है। फुल मेटल बॉडी के साथ इसका आपको फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है। कोई भी आपको इसके फ्यूल टैंक पे ग्राफिक का वर्क देखने को नहीं मिलता है। 13 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाती है। यहाँ से आप इसका ऊपर से लुक को देख सकते हो, कुछ इस तरह का आपको लुक देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको फ्यूल टैंक कैप देखने को मिल जाता है। दोस्तों अगर आप इस बाइक की स्पीड को मेंटेन करके चलाते हैं तो ये बाइक आसानी से आपको 40 टू 45 का माइलेज निकाल करके दे देगा। यहाँ पे आप इसका कंसोल देख सकते हो, फुल एनालॉग टाइप के कंसोल देखने को मिल जाते हैं जो कि कंपनी को अपडेट करने चाहिए थे। और कंसोल के सेंटर में आपको मिलता है स्पीडोमीटर, ओडोमीटर और ट्रिप मीटर। और कंसोल के राइट साइड में आपको देखने को मिलता है फ्यूल गेज, चेक इंजन की लाइट, हेडलाइट की आपको इंडिकेशन मिल जाती है, टर्न इंडिकेटर की वार्निंग देखने को मिल जाती है, गियर न्यूट्रल की आप वार्निंग को देख सकते हो। और कंसोल के लेफ्ट साइड में आपको मिलता है आरपीएम मीटर। चलिए दोस्तों नेक्स्ट चलते हैं इसके राइट हैंडल पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो रेड कलर का आपको इंजन किल स्विच देखने को मिल जाता है और नीचे में आपको सेल्फ स्टार्ट का ब्लैक कलर का स्विच देखने को मिल जाता है। इसकी अगर दूसरी ओर चले तो यहाँ पे आपको पासिंग की स्विच देखने को मिल जाती है।
और अपर डिपर टर्न इंडिकेटर की स्विच देखने को मिल जाती है और नीचे में आपको हॉर्न की स्विच देखने को मिल जाती है। दोस्तों बात करें इस बाइक के सीट कंफर्ट की तो यहाँ पे आपको 798 mm का सीट हाइट देखने को मिल जाता है। कुशनिंग काफ़ी सॉफ्ट आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आप ऊपर से देख सकते हो काफ़ी ब्राइट सीट आपको देखने को मिल जाती है। काफ़ी सॉफ्ट यहाँ पे आपको कुशनिंग का यूज किया गया है कंपनी के द्वारा। ग्लॉसी ब्लैक कलर का आपको ग्रैब हैंडल देखने को मिल जाता है। सीट काउल पे आपको unicorn की स्टिकर वर्क देखने को मिल जाती है क्रोम के फिनिश के साथ। और साइड बॉडी पैनल पे यहाँ पे आप देख सकते हो मोनो सस्पेंशन की बैजिंग देखने को मिल जाती है। H E T B S six की यहाँ पे आपको बैजिंग देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको कुछ क्रोम के ट्रीटमेंट देखने को मिल जाते हैं। सबसे अच्छी बात इस बाइक में आपको किक का ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि इस सेगमेंट के किसी भी बाइक में आपको देखने को नहीं मिलता है। इंजन पे आपको होंडा की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आप इस बाइक का ब्रेक पैड देख सकते हो, 140 केजी की कर्व वेट देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आप कैटलिटिक कन्वर्टर देख सकते हो, सिंगल पीस हॉर्न के साथ ये बाइक आती है। फाइनली बात करेंगे अब दोस्तों इस बाइक के इंजन और पावर की, तो इस बाइक में आपको मिलता है 162.7 सीसी का air cool four stroke two valve B S six F I engine, जो मैक्सिमम पावर जनरेट करता है बारह दशमलव नौ एक पी एस का पचहत्तर सौ आर पी एम पे और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है चौदह एन एम का पचपन सौ आर पी एम पे। दोस्तों इस बाइक में आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिल जाती है। 187 mm का आपको ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आपको राइडर का फुटरेस्ट देखने को मिल जाता है। इसके पीछे की ओर चले तो यहाँ पे आप इस बाइक का एग्जॉस्ट देख सकते हो, काफ़ी मस्कुलर लुक में इसे डिजाइन किया गया है। यहाँ पे आपको पिलियन का फुटरेस्ट देखने को मिल जाता है जो कि एडजस्टेबल दिए गए हैं। यहाँ पे आप पिलियन का फुटरेस्ट की जगह को देख सकते हो। इसके अगर रियर सस्पेंशन की बात करें तो यहाँ आपको हाइड्रोलिक टाइप के मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं जो कि फुल्ली एडजस्टेबल दिए गए हैं। टीवीएस के टायर इसके रेयर में देखने को मिल जाते हैं। सौ बटा नब्बे का यहाँ पे आपको ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाता है अठारह इंचेस के ब्लैक कलर के एलॉय के साथ। और दोस्तों सौ एम एम चौड़ाई के साथ इसका रेयर वाला टायर आपको देखने को मिल जाता है। 130 एम एम का ड्रम ब्रेक इसके रेयर में कंपनी ने प्रोवाइड कराया है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट चलते हैं इसके रेयर प्रोफाइल की ओर। तो आप यहाँ पे पूरा इसका रेयर प्रोफाइल देख सकते हो, कुछ इस तरह का आपको देखने को मिल जाता है। इसके टेल लाइट के ऊपर आपको होंडा की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। बल्ब का यहाँ पे आपको टेल लाइट देखने को मिल जाता है, जिसके जस्ट नीचे आप रिफ्लेक्टर देख सकते हो। रजिस्ट्रेशन प्लेट की यहाँ पे आपको जगह देखने को मिल जाती है। टर्न इंडिकेटर की बात करें तो यहाँ पे आपको हेलोजन बल्ब का कंपनी ने प्रोवाइड कराया है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं इस बाइक के लेफ्ट साइड के प्रोफाइल को। तो यहाँ से आप देख सकते हो इस बाइक के लेफ्ट साइड का प्रोफाइल। सीट काउल पे आपको unicorn की बैजिंग मिल जाती है क्रोम के फिनिश के साथ। नीचे में आप सीट लॉक अनलॉक ऑप्शन देख सकते हो। इस बाइक में आपको साड़ी गार्ड नहीं मिलता है, जो कि एसेसरीज का पार्ट है, वो आपको अलग से लगवाना पड़ेगा। फाइबर बॉडी की चैन सेट की कवरिंग आपको देखने को मिल जाती है। पिलियन का यहाँ पे आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट देखने को मिल जाता है। दोस्तों इस बाइक में आपको 120 किलोमीटर पर आवर का Top speed देखने को मिल जाता है। सबसे बड़े अपडेट की बात करें तो अब आपको इस बाइक में साइड स्टैंड कट ऑफ जैसे फीचर्स देखने को मिलते हैं। फाइव स्पीड गियरबॉक्स के साथ ये बाइक आती है।
फाइनली बात करेंगे इस बाइक की प्राइसिंग की, तो इसकी एक शोरूम कीमत है one lakh four thousand six hundred sixty seven rupees और इसकी ऑन रोड कीमत है one lakh twenty six thousand eight hundred twenty rupees. ये ऑन रोड कीमत की जानकारी मैंने आपको दी है Krishna motor Akharaghat road Muzaffarpur स्थित शोरूम में। अगर आप मुजफ्फरपुर से हो या आसपास के किसी भी सिटी से हो तो आप इस शोरूम में विजिट कर सकते हो, होंडा के किसी भी बाइक या स्कूटी का टेस्ट ड्राइव ले सकते हो। दोस्तों आप भी अपनी सिटी का On Road Price जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपने सिटी का नाम लिख करके भेज सकते हो। Thank you दोस्तों, वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए। वीडियो पसंद आई हो, हमारी मेहनत पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और बाइकर्स पॉइंट चैनल को Subscribe कीजिएगा। Thank you.